हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं realme 5 सीरीज़, मतलब realme 5, 5i, 5s, इन डिवाइसेस के लिए कर्नल मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूं, जो कि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूं। अब ये इस कर्नल में जो है आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस, बैटरी बैकअप, सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी, बिल्कुल बैलेंस में देखने को मिलेगी। इवन आप इसका टच रिस्पॉन्स को भी इंक्रीज़ कर सकते हो फ्रैंको कर्नल मैनेजर APK का यूज़ करके। तो ये सारी चीज़ें, ये सारा सेटअप मैं आपको बताऊँगा। इवन इतना ही नहीं, आपको ये जो कर्नल है ना, यहाँ पर आपको KernelSU के सपोर्ट के साथ आएगा। मतलब यहाँ पर KernelSU भी मिलेगा, यहाँ पर टच रिस्पॉन्स को भी बूस्ट कर सकते हो, गेमिंग में आपको काफ़ी हेल्प होगी। यहाँ पर इनकी तरफ से एक मॉड्यूल भी मिलता है, तो उसको भी आप फ्लैश करके इसको काफ़ी अच्छा बूस्ट करा सकते हो अपने परफॉर्मेंस को। तो ये वीडियो जो है बिना स्किप के पूरा एंड तक के देखना। इस वीडियो में इंस्टॉलेशन से लेके, डाउनलोड से लेके, सेटअप से लेके हर एक चीज़ मैं डिटेल में कवर करने वाला हूँ। सेफ्टी के कौन से टिप्स आपको ध्यान में रखने हैं, सब कुछ ए टू जेड मैं यहाँ पर बताऊँगा। लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। स्पेशली अगर आप realme 5, 5 मतलब realme 5 सीरीज़ डिवाइस ओन करते हो तो आपको पक्का ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, कि क्योंकि मैं यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे कस्टम रोम्स और काफ़ी अच्छे अच्छे चीज़ें, मॉड्स, ऐप्स सब कुछ लाते रहता हूँ। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल है वहाँ पे ज्वाइन हो जाना, वहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स और फाइल्स मैं प्रोवाइड करते रहता हूँ। और हमारा इंग्लिश चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो, सेम कंटेंट इंग्लिश में मिलता है और थोड़ा सेंसिटिव कंटेंट वहाँ पर ऐड करता हूँ। तो चलो without any wasting of time let's begin. तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं रिक्वायर्ड फाइल्स के बारे में। तो यहाँ पर कौन से कौन से फाइल्स आपको लगने वाली हैं वो मैं आपको पहले क्लियर करता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ आपको लगेगी फ्रैंको कर्नल मैनेजर का जो APK है वो लगेगा, ये हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, देन सेकंड जो है KernelSU, अब इसकी लिंक वगैरह मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद हमें लगेगा स्टार्टन कर्नल। ठीक है, अब ये कहाँ से डाउनलोड करना है मैं आगे बताऊंगा आपको। और LMKD helper, अब ये एक मॉड्यूल है जिसको आपको फ्लैश करना है। एक तो आप इसको मैजिस्क से फ्लैश कर सकते हो या फिर KernelSU से फ्लैश कर सकते हो। सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा कैसे करना है, लेकिन जो रिक्वायर्ड फाइल्स है ये है, तो ये चीज़ें आपको डाउनलोड कर लेनी है। 1 2 3 और ये हो गए 4। ठीक है, तो चलो डाउनलोड कैसे करना है उसके बारे में भी आपको बताता हूँ। ठीक है, तो चलते हैं हम सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल पे आ जाना है। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आपको पता ही होगा, लिंक देने की ज़रूरत नहीं अगर आप ज्वाइन हो टेलीग्राम चैनल जो कि realme 5, 5i, 5s इनका अपडेट चैनल आप जो है ज्वाइन हो सकते हो। यहाँ पर आपको रोम से रिलेटेड, कर्नल से रिलेटेड जो कुछ भी चीज़ें आती हैं हमारे डिवाइस से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी। सिंपली लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ वीडियो के, उसको कॉपी करो और डायरेक्टली जो टेलीग्राम का यहाँ पर जो सर्च बार होता है उस पर सर्च करके आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हो यहाँ पे।
ओके, तो यहाँ पे ही कर्नल मिल जाएगा। और इनका इस कर्नल का स्पेशली मतलब ये जो स्टार्टन कर्नल है, ये स्टार्टन कर्नल का आपको जो है चैनल मिल जाएगा, इनका खुद का अपडेट चैनल। तो यहाँ पे देखो मैं दिखाता हूँ ये स्टार्टन अपडेट्स, तो ये वाला चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो, इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जो भी अपडेट आता है वो यहाँ से आपको जो है देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर आपको कर्नल का अपडेट देखने को मिलते रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कर्नल है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो कर्नल है डायनामिक और नॉन डायनामिक दोनों रोम्स के लिए सपोर्ट करेगा, मतलब स्टैटिक और डायनामिक दोनों रोम्स में ये बिल्कुल वर्क करेगा कर्नल। ये कर्नल की बहुत अच्छी बात है, ये सबसे अच्छी बात है इस कर्नल की। Then KernelSU का सपोर्ट है, ये सेकंड अच्छी बात है। इनके साथ एक मॉड्यूल आपको मिलेगा, ये तीसरी अच्छी बात है। मतलब बहुत अच्छी चीज़ें आपको मिलेगी। वैसे कोई और कर्नल भी आप ट्राई कर सकते हो, जैसे कि मियाओ कर्नल है, वैसे बहुत सारे कर्नल्स आपको देखने को मिल जाएंगी हमारे Realme 5 updates channel पे, तो वहाँ पे भी आप ट्राई कर सकते हो डिफरेंट टाइप के कर्नल्स। लेकिन जो मुझे लगा है थोड़ा ठीक अच्छा लगा है थोड़ा सा ये कर्नल, तो आप इसको ट्राई करके देखो, बाकी चीज़ें देखेंगे क्या है तो, ठीक है। तो ये कर्नल आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। डाउनलोड की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे चैनल वगैरह ज्वाइन करके उनकी तरफ से भी यहाँ से पोस्ट में से जा सकते हो। तो देखो डाउनलोड करना कैसे है, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे सबसे पहले, तो यहाँ पर हमें रिडायरेक्ट कर देगा हमें, ठीक है। तो वहाँ पे जाके आपको जो टॉप में जो कर्नल शो हो रहा है फाइल, उसको डाउनलोड करना है। अब एक इंपॉर्टेंट बात, अब यहाँ पे टेन लिखा है, ये टेन क्या है? ये टेन जो है ये एंड्रॉयड टेन रोम्स के लिए, अगर आप कोई एंड्रॉयड टेन रोम यूज़ कर रहे हो तो आपको टेन वाली फाइल डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। लेकिन हम मैं तो यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो यहाँ पर जो है जो भी यहाँ पे आपको लेटेस्ट वाली ऊपर में जो दिखेगी उसको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो डाउनलोड हो जाएगा, सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। मैं डाउनलोड नहीं करता हूँ, ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा हूँ। तो ये हो गया कर्नल डाउनलोड कर लिया हमने। देन उसके बाद आपको क्या डाउनलोड करना पड़ेगा, L M K D helper, ठीक है। L M K D helper की भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। ओपन करोगे यहाँ पर जो है गिटहब का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे डाउनलोड अगेन, मतलब डाउनलोड पूछेगा, मैंने तो कर रखा है, डबल नहीं करूँगा, तो ये डाउनलोड कर लेना, दो हो गए। उसके बाद आपको डाउनलोड करना है यहाँ पर KernelSU मैनेजर, ठीक है। KernelSU मैनेजर की भी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। अगर आप जानते नहीं हो ये KernelSU क्या है, कैसे वर्क करता है, मैजिस्क और KernelSU में क्या डिफरेंस है, ये चीज़ भी आप जाके देख सकते हो। बहुत डिटेल में अपलोड करता हूँ मैं वीडियो, हर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा डिटेल में मैं बहुत ही ज़्यादा जाके उसको अच्छे से स्टडी करके आपको मैं वीडियो प्रोवाइड करता हूँ, तो जाके देख सकते हो। तो इसको भी डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो ये तीन फाइल्स डाउनलोड कर ली। फ्रैंको कर्नल मैनेजर एपीके जो है हमारे चैनल पे मिल जाएगा, उसको वहाँ से उठा लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी पूरे सारे फाइल्स की, ठीक है। ओके, इतने चीज़ें हो गई डाउनलोड। और यहाँ पर जो है हमें बूस्टिंग गाइड दिया गया है, यहाँ पे बूस्टिंग गाइड पे चलते हैं। तो बूस्टिंग गाइड अगर आप ध्यान से अगर पढ़ोगे तो आपको वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं है, सिंपल है बहुत ही ज़्यादा। सबसे पहले कर्नल मैनेजर एपीके डाउनलोड करना है, फिर सीपीयू डैशबोर्ड पे जाओगे, फिर उसके बाद इनपुट पे जाओगे, सीपीयू इनपुट बूस्ट पे, देन वहाँ पे टच बूस्ट ड्यूरेशन आप सेट कर सकते हो, ठीक है। Thousand, two thousand, two thousand five hundred, इस तरह से आप जो है टच को बूस्ट कर सकते हो। और टच को बूस्टिंग बंद करनी है तो ज़ीरो सेट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें मैं आगे आपको कवर करके बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे फाइल्स इस तरह से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। बेटर रहेगा चैनल आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि आप ही का डिवाइस है, आप ही का चैनल है, ठीक है। आप यहाँ पे डोनेट वगैरह कर सकते हो इनको काफ़ी, अगर इनकी हेल्प के बगैर तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे पहली बात तो। सो हो सके तो अगर आपको इनका काम अच्छा लग रहा हो तो आप डोनेट ज़रूर कीजिए, क्योंकि हमारा ये जो डिवाइस है ना, बहुत ही क्या बोलूँ मैं, बहुत बैकवर्ड डिवाइस बन चुका है। <laughs> एनीवे, तो सारे जो है फाइल्स हमने डाउनलोड कर रखी है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है, ये देखिए आप, install L M K D module for standard variant, ठीक है। और यहाँ पर नीचे लिखा है टेन वेरिएंट फॉर एंड्रॉयड टेन, जैसे कि मैंने बोला था कि एंड्रॉयड टेन के लिए वो टेन पे क्लिक करके डाउनलोड करना, ठीक है। तो हमारा टेन नहीं है, ठीक है। रोम पहले चेक करो आप कौन सी रोम है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मेरी है प्रोजेक्ट एलिक्सर रोम प्रेजेंटली, ठीक है। तो सबसे पहली बात आपको ये चेक करनी है। अब वो डायनामिक है नॉन डायनामिक है क्यों फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि रोम ही हमारी जो है आ, क्योंकि ये कर्नल दोनों इसमें सपोर्ट करता है, डायनामिक पे भी और नॉन डायनामिक पे भी, तो इससे पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। सिंपली आपको एंड्रॉयड वर्जन चेक कर लेना बस, ठीक है। एंड्रॉयड टेन होगा तो एंड्रॉयड टेन होगा तो उसके लिए अलग कर्नल आएगा, वो डाउनलोड करना। बाकी इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन जो कुछ है उसके लिए ये, यही कर्नल चलेगा, डायनामिक प्लस नॉन डायनामिक दोनों इस पर चलेगा, ठीक है। तो चलो आपको पूरा समझा दिया, चलो अभी प्रोसेस पे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या पड़ता है कि सबसे पहले हमें चलना पड़ेगा रिकवरी मोड में, ठीक है। तो हम चले जाते हैं रिकवरी मोड में, सब कुछ फाइल्स डाउनलोडेड है, राइट। तो रिकवरी मोड में चलते हैं अभी। और रिकवरी मोड में चलने के बाद नेक्स्ट क्या करना है मैं आपको बताऊंगा। आ, मैं पूरा इसमें दिखाई दे रहा हूँ यार। <laughs> एनीवे हो गया चालू, आ, हो रहा है, जस्ट अ सेकेंड यार, मेरा फेस उसमें पूरी तरह से दिखाई दे रहा है। <laughs> एनीवे एनीवे दिखने दो, दिखने दो। चलो, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर हमारा जो है इस तरह से रिकवरी खुल जाएगा। जो रिकवरी आप यूज़ कर रहे हो उसके हिसाब से, कोई ऑरेंज फॉक्स यूज़ कर रहा होगा, कोई टी डब्ल्यू आर पी, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ पिच ब्लैक रिकवरी, ठीक है। अब ये डायनामिक रिकवरी है, पिच ब्लैक रिकवरी, राइट। तो हम आ चुके हैं पिच ब्लैक रिकवरी में। सो सबसे पहला काम बैकअप पे जाओगे, बैकअप पे जाके आपको दो चीज़ों का बैकअप लेना है, बूट और डी टी बी ओ। इन दोनों चीज़ों को टिक करके इसको स्वाइप करोगे तो इसका बनेगा बैकअप, और वो बैकअप सेव हो जाएगा आपके रीस्टोर वाले अंदर। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने बैकअप ऑलरेडी ले रखा है, तो इस तरह से आपको बैकअप ले रखना है कुछ भी करने से पहले, ओके राइट। तो बैकअप आपने ले रखा है, चलो अच्छी बात है, बैकअप हो गया। नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे वाइप पे जाके आप जो है एक बार वाइप करना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज़ यू कैन स्किप, ठीक है, स्किप कर सकते हो इस ऑप्शन को। जैसे कि डेल्विक और यहाँ पे कैचे, दो ऑप्शंस होती हैं, डेल्विक आर्ट कैचे और कैचे। इनको चाहो तो आप जो है वाइप कर सकते हो अगर करना हो तो, या फिर स्किप भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। तो यहाँ पर जैसे कि ये वाइप हो रहा है, सो जैसे ही ये वाइप कंप्लीट होता है सक्सेसफुली, इसको इग्नोर करो, ये सारी चीज़ें रेड कलर में दिख रही है उसको इग्नोर करो, ध्यान यहाँ पे दो ऊपर, वाइप कंप्लीट सक्सेसफुली, हमें यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पे नहीं, राइट। बैक आ जाओगे, वाइप कंप्लीट हुआ, इंस्टॉल पे आओगे और स्टार्टन कर्नल को हम इंस्टॉल करेंगे। सिंपली चलते हैं डाउनलोड में और मैंने जो फाइल्स दिखाई थी ये रही स्टार्टन कर्नल। स्टार्टन कर्नल का हमको क्या फ्लैश करना है, जिप। स्टार्टन कर्नल का जिप फ्लैश करना है, कोई और ऑप्शन टिक नहीं होने चाहिए यहाँ पर, ऑप्शंस अनटिक कर दिए, दैट्स इट. इसको करूँगा स्वाइप, ओके। तो यहाँ पे स्टार्टन कर्नल जो है वो फ्लैश हो रहा है, तो इसको होने देते हैं, इसको छेड़ेंगे नहीं कुछ। तो ये जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको बताऊंगा क्या करना है। तो ओके, तो ये फ्लैश होने ही वाला है, जस्ट अ सेकेंड। जैसे ये कंप्लीट होगा उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ेंगे। और याद रखना, अगर ये कंप्लीट होने के बाद बूट नहीं हो रहा आपका डिवाइस, तो आप रीस्टोर कर सकते हो अपने पुराने ओरिजिनल कर्नल को, राइट। चलो ये कंप्लीट हो चुका है स्टार्टन कर्नल फ्लैशिंग। एक बार वाइप कैचे पे क्लिक करके स्वाइप कर देंगे। वाइप कैचा होने के बाद रीबूट सिस्टम पे क्लिक करेंगे। रीबूट सिस्टम पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ़ोन चालू हो जाएगा। जस्ट थोड़ी देर रुकते हैं, फ़ोन चालू होने वाला है, just a second. Okay, so <laughs> मेरा फेस काहे दिखा रहा है भैया तनिक। <laughs> एनीवे एनीवे तो चलो अभी हमारा डिवाइस चालू होने ही वाला है, तो थोड़ी देर वेट करते हैं, डिवाइस को चालू हो जाने देते हैं, फिर मैं नेक्स्ट स्टेप क्या करना है उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। और इस बीच में एक बात मुझे बतानी थी, चलो फ़ोन तो चालू हो ही गया है, तो चालू होने के बाद ही उस स्टेप पे आने के बाद बता दूंगा, कोई बात नहीं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो डिवाइस सक्सेसफुली बूट हो चुका है यहाँ पर, ठीक है, बस हो ही नहीं वाला है चालू। सो मैं ये बोल रहा था कि अगर आपका डिवाइस बूट लूप में गया तो आप रीस्टोर कर सकते हो। क्या जो पुराना कर्नल था बैकअप लिया था उसको रीस्टोर वाले ऑप्शन में जाके उसको क्लिक करके स्वाइप करोगे तो रीस्टोर हो जाएगा, पता होगा ये सारी चीज़ें। चलो अब इसको मैं अनलॉक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। सो यहाँ पर हमारा जो कर्नल है वो स्टार्टन कर्नल आ चुका है, ठीक है। इसमें आई थिंक पहला जो कर्नल था वो थंडरबोल्ट का कर्नल था, इस रोम के साथ थंडरबोल्ट का कर्नल आता है बाय डिफ़ॉल्ट, और अभी ये स्टार्टन कर्नल हो चुका है जो कि लेटेस्ट आया था, मैंने उसको फ्लैश किया हूँ, ठीक है। तो एक बात ध्यान में रखना कि लेटेस्ट कर्नल फ्लैश करना, राइट। कर्नल फ्लैश हो गया, पहला काम हो चुका है। सेकेंड काम क्या करेंगे, चलो मैनेजर पे चलते हैं, फाइल मैनेजर ओपन करोगे और जो फाइल्स मैंने डाउनलोड करने लगाया था वो फाइल्स ओपन कर लेते हैं, स्टार्टन कर्नल। सो यहाँ पर आपका जो है KernelSU, सबसे पहले KernelSU को इंस्टॉल कर लेना, मैंने इंस्टॉल कर रखा है, फिर से इंस्टॉल नहीं करूँगा। फिर यहाँ पर फैंको कर्नल मैनेजर APK, उसको भी इंस्टॉल करना, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें इंस्टॉल हो चुकी है, राइट। उसके बाद अब ये LMKD हेल्पर का क्या काम है इसका बताता हूँ मैं।
अब देखो ये L M K D helper जो है उस मॉड्यूल को फ्लैश करना है, as a Magisk module flash करो या फिर आप KernelSU मॉड्यूल के में भी फ्लैश कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन याद रखो अगर आपका डिवाइस ऑलरेडी रूटेड है विथ मैजिस्क, फॉर एग्जांपल मेरा डिवाइस जो है वो रूटेड है विथ मैजिस्क, जैसे कि आप देख पा रहे हो। सो यहाँ पर मेरा फ़ोन ना ऑलरेडी रूटेड है मैजिस्क से। क्यों रूटेड है? क्योंकि मैं हूँ डिक्रिप्टेड यूज़र। अब ये क्या बोल रहा है भाई, तू डिक्रिप्टेड यूज़र है तो रूटेड क्यों है? क्योंकि यहाँ पर इसकी एक डी एफ ई आती है, ठीक है, नियो डी एफ ई करके। सो उसमें क्या होता है कि मैजिस्क बाय डिफ़ॉल्ट उसके साथ इनबिल्ट आता है उस डी एफ ई के साथ। तो मैं डिक्रिप्टेड यूज़र हूँ तो वही डी एफ ई यूज़ करता हूँ हर बार। सो मैं यहाँ पर मैजिस्क को नहीं हटा सकता हूँ, ठीक है, मतलब उसके साथ आता है इसलिए मैं नहीं हटा पा रहा हूँ, मतलब एक्चुअली अब उसके साथ आ रहा है तो इसलिए मैं इसको अगर अनइंस्टॉल कर दूंगा यहाँ से तो मैं मेरा फ़ोन बूट लूप में चला जाएगा। याद रखो ये सिर्फ डिक्रिप्टेड यूज़र्स के लिए बोल रहा हूँ। अगर आप रोम इंस्टॉल करने के बाद फॉर्मेट डेटा करके रिबूट करते हो तो ये बात आपके लिए नहीं है, ये बात मेरे लिए है। अगर आप डिक्रिप्टेड यूज़र हो तो उनके लिए है। अब ये डिक्रिप्टेड यूज़र क्या है इससे रिलेटेड मैंने वीडियो बना रखा है, जाके उस वीडियो को देख सकते हो, या फिर Realme 5 डिवाइसेस में कस्टम रोम कैसे फ्लैश करते हैं इससे रिगार्डिंग वीडियो बना रखा है। तो उस वीडियो में मैंने क्लियरली बताया हूँ कि जो डायनामिक रोम्स होती है उसके लिए सेपरेट डी एफ ई आती है, तो वो डी एफ ई फ्लैश करने के बाद हमारा डिवाइस रूट हो जाता है क्योंकि वो डी एफ ई के साथ मैजिस्क इनबिल्ट आता है। तो वो टेक्स्ट वगैरह जो है एडिट करके हम सेपरेट कर सकते हैं, बट मैंने ऐसा कुछ किया नहीं है, तो जो बाय डिफ़ॉल्ट डी एफ ई है उसी को मैं फ्लैश करके यूज़ कर रहा हूँ। सो यहाँ पर मैं कहना ये चाह रहा हूँ, अगर आपका डिवाइस, अगर आप डिक्रिप्टेड यूज़र हो तो आपको ना ये मैजिस्क को हटाना नहीं है, मैजिस्क को रहने देना है अगर डी डी एफ ई के साथ वो मैजिस्क आ रहा है तो, ठीक है। तो इसलिए मैं समझा रहा हूँ आपको करना क्या पड़ेगा, बताता हूँ। देखो अगर आप तो वो डिक्रिप्टेड यूज़र नहीं होगे क्योंकि डिक्रिप्टेड यूज़र हर कोई नहीं रहता है, कुछ ही बंदे डिक्रिप्टेड यूज़र रहते हैं, ठीक है, जैसे कि मेरी तरह। सो, यहाँ पर आप इनक्रिप्टेड यूज़र रहोगे, ठीक है। इनक्रिप्टेड यूज़र मतलब सेटिंग्स में चल के दिखाता हूँ आपको, थोड़ा सा कन्फ्यूजन दूर कर लेते हैं। सेटिंग्स ओपन करोगे, सिक्योरिटी ओपन करोगे, सिक्योरिटी ओपन करने के बाद नीचे चलोगे, नीचे चलोगे, मोर सिक्योरिटी सेटिंग्स पे क्लिक करोगे। देन यहाँ पर अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो ये यहाँ पे लिखा है encryption and credential phone not encrypted लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके इसमें लिखा रहेगा इनक्रिप्टेड करके लिखा रहेगा। सो, यहाँ पे नॉट ये शब्द नहीं रहेगा, फ़ोन इनक्रिप्टेड या फिर इनक्रिप्टेड। फ़ोन नॉट इनक्रिप्टेड मतलब आपका डिवाइस डिक्रिप्टेड है, तो आपके केस में नहीं रहेगा, ठीक है। तो नहीं रहेगा तो आप KernelSU A P K install करोगे, इसको ओपन करोगे, ठीक है। KernelSU A P K आपने इंस्टॉल कर रखा है, आप हो या कोई भी हो, आपको KernelSU A P K install करना है, ठीक है। KernelSU A P K install करने के बाद यहाँ पे वर्किंग लिखा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो सक्सेसफुली KernelSU यहाँ पे वर्क कर रहा है। सारे ऑप्शंस यहाँ पे वर्किंग आपको देखने को मिलेंगी। सो सबसे पहला काम क्या करोगे, ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ये सुपर यूज़र परमिशन ग्रांट करने के लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पर आपको Franco kernel manager A P K जो है उसको सर्च कर लेना है। तो ये रहा Franco kernel manager A P K, और इस ए पी के को आपको सुपर यूज़र की परमिशन ग्रांट करनी है। तो इस टॉगल को इनेबल करेंगे तो इसको चली जाएगी सुपर यूज़र की परमिशन, राइट। इतना काम कर दिया। देन अब जो है फ्रैंको कर्नल मैनेजर एपीके है, अगर इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इस तरह का जो है इंटरफेस आपको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपने जो है परमिशन दी है, आपने रूट की पावर दी है इस फ्रैंको कर्नल मैनेजर एपीके को। लेकिन अभी रुको, और एक काम बाकी है, आपको फिर से KernelSU ओपन करना है। यहाँ पे मॉड्यूल्स वाला सेक्शन रहेगा, यहाँ पे यहाँ पे इंस्टॉल मॉड्यूल करके मिलेगा। अब यहाँ पे क्लिक करके आपको मॉड्यूल इंस्टॉल करना है, ठीक है। कौन सा मॉड्यूल इंस्टॉल करोगे, जो LMKD जो मॉड्यूल है ना, जो कि मैंने मॉड्यूल दिखाया था, उस मॉड्यूल को इंस्टॉल करोगे। कहा गया वो, सो ये वाला मॉड्यूल आपको फ्लैश कर देना है, बस सिंपली जाके सिलेक्ट करना, फ्लैश हो जाएगा वहाँ पर वो मॉड्यूल। अब अब आप बोलोगे भाई यहाँ पे तो आपके इसमें इंस्टॉल सेक्शन नहीं शो हो रहा है, आपका मॉड्यूल वाला सेक्शन कहाँ चला गया KernelSU का? वो इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर मेरा डिवाइस ऑलरेडी रूटेड है विथ मैजिस्क। यहाँ पे लिखा भी है modules are disabled because it is conflict with Magisk, क्योंकि यहाँ पर मैजिस्क ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर मैं मैज एक मैं दो ही चीज़ें यूज़, एक चीज़ यूज़ कर सकता हूँ, तो मैजिस्क यूज़ कर सकता हूँ या फिर KernelSU। तो मैं मैजिस्क यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरा डिवाइस डिक्रिप्टेड है और आपके केस में वो ही रहेगा इनक्रिप्टेड। तो आपको जो है मैजिस्क को इंस्टॉल नहीं करना है, आपको सिंपली KernelSU इंस्टॉल करना है और वो LMKD कर्नल यहाँ से फ्लैश करना है। यहाँ पे बटन रहेगा इंस्टॉल का, वहाँ पे क्लिक करोगे, उस मॉड्यूल को सिलेक्ट करोगे, फ्लैश कर दोगे, ठीक है। तो मैं मैजिस्क से फ्लैश करूंगा, KernelSU से फ्लैश नहीं करूंगा क्योंकि मेरा डिवाइस रूटेड है मैजिस्क से। जो मैं मैजिस्क ओपन करता हूँ, मॉड्यूल्स वाले सेक्शन पे जाऊँगा तो ये देखो LMKD हेल्पर मेरा ऑलरेडी यहाँ पर इंस्टॉल्ड है। सिंपली KernelSU रहो या फिर मैजिस्क से रहो, मॉड्यूल वाले सेक्शन पे जाके इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आपको मॉड्यूल को सिलेक्ट कर लेना है। कहा गया वो, ये देखो LMKD मॉड्यूल, इस पर अगर मैं टैप कर दूंगा तो वो फ्लैश हो जाएगा। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, मैं डबल नहीं कर रहा हूँ, ओके। सो मैं डबल इंस्टॉल नहीं करूँगा मॉड्यूल को, तो ऑलरेडी फ्लैश्ड है वो, ओके। तो यहाँ पे दो चीज़ें हमने कंप्लीट कर ली। और याद रखना जैसे ही मॉड्यूल फ्लैश होता है रीबूट करना है आपको अपना फ़ोन, ठीक है। रीबूट कर लेना जैसे ही मॉड्यूल सक्सेसफुली फ्लैश हो जाएगा, चाहे वो KernelSU हो या फिर मैजिस्क हो। मॉड्यूल फ्लैश हो गया, फ़ोन भी रीबूट हो गया, समझ लो मेरे मेरे केस में सब कुछ मैंने कर लिया हूँ ऑलरेडी। नेक्स्ट स्टेप, आप अभी ओपन करोगे FKM मतलब फ्रैंको कर्नल मैनेजर APK। इसको हमने पहले ही रूट परमिशन दे दी है, रूट की ताकत हमने प्रोवाइड कर दी है। नेक्स्ट CPU पे क्लिक करोगे। नेक्स्ट CPU पे क्लिक करने के बाद सबसे नीचे बॉटम में जाओगे। बॉटम में जाने के बाद यहाँ पे लिखा है CPU इनपुट बूस्ट, ये देखो नीचे बॉटम में सेकेंड ऑप्शन, तो इस पर करेंगे क्लिक। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन, यहाँ पर आपको लिखा रहेगा ज़ीरो और ये टॉगल रहेगा बंद, ये टॉगल रहेगा बंद आपका। और आपको करना क्या पड़ेगा, इस टॉगल को करना है इनेबल। आपको शो हो रहा है ना, सॉरी मेरा फेस ही उसमें शो हो रहा है, यहाँ पे ठीक से शो नहीं हो रहा होगा तो पूरा ब्लैक ब्लैक हो चुका है। एनीवे जैसे कि आप देख पा रहे हो, आई गेस आपको शो हो रहा है। मैं थोड़ा सा इसका जो ब्राइटनेस कम कर देता हूँ। अरे यार अभी तो कुछ भी शो नहीं हो रहा है, राइट। इसको बढ़ा देते हैं ताकि अच्छे से आपको दिख सके।
ओके यार शो नहीं हो रहा है, जस्ट अ सेकेंड। सो जैसे कि आप देख पा रहे हो, हाँ अभी ठीक है, ओके। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा है टच बूस्ट ड्यूरेशन एमएस, यहाँ पे लिखा रहेगा। सो इस ऑप्शन, ये ऑप्शन बंद रहेगा आपका। इस ऑप्शन को करोगे इनेबल, इनेबल करने के बाद यहाँ पे करोगे टैब और यहाँ पे लिखा रहेगा ज़ीरो। क्या लिखा रहेगा? ज़ीरो। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको मैक्स बूस्ट जो है, जो टच रिस्पॉन्स है उसको ज़्यादा सेट करना है। तो यहाँ पे लिखोगे टू फाइव डबल ज़ीरो, कर दिया two five double zero. Then उसके बाद करेंगे अप्लाई। ओके, अप्लाई कर लिया, ठीक है। इस टॉगल को इनेबल कर लेना, इनेबल नहीं होगा तो टॉगल इनेबल होना चाहिए टू फाइव डबल ज़ीरो। अभी हमने मैक्स पे सेट किया है, एकदम हाई फाई मैक्स पे सेट किया है। टच रिस्पॉन्स को एकदम बूस्ट कर रखा है टू फाइव डबल ज़ीरो पे, ठीक है। इतना रखो, उसके बाद जो है बस बैक आ जाना है हमें, बात काम खत्म हो चुका है यहाँ पे। और आप चाहो तो एक बार आप रीबूट कर सकते हो अपने डिवाइस को, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हो, रीबूट कर लेना, कोई बात नहीं एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब भी ओपन करोगे फ्रैंको कर्नल मैनेजर एपीके, सो आप जब भी जाओगे सीपीयू में और यहाँ पे नीचे जाओगे सीपीयू इनपुट बूस्ट में, तो यहाँ पे आपका जो है लिखा रहेगा टू फाइव डबल ज़ीरो और ये टॉगल रहेगा हमारा इनेबल। तो यहाँ तक तो बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे बस पूरा सेटअप कंप्लीट हो चुका है हमारा, ठीक है। यहाँ पे पूरा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब आप अच्छे से गेम प्ले वगैरह सारी चीज़ें कर सकते हो, काफ़ी अच्छा टच रिस्पॉन्स आपको मिलेगा। अगर आपको टच रिस्पॉन्स का और थोड़ा सा गाइड आपको समझना है तो आप अगेन वहीं पे चले जाओ चैनल पे, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि हम आ चुके हैं स्टार्ट एंड अपडेट्स वाले इस पे, या फिर यहाँ पर अगर आप यहाँ पे जो है बूस्टिंग गाइड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, जैसे कि मैंने पहले बताया। तो यहाँ पे अगर आप पढ़ोगे तो आपको खुद समझ जाएगा। देखो टैप टच बूस्टिंग ड्यूरेशन यहाँ पे लिखा है, अगर थाउजेंड रखते हो तो one second of boosting, two thousand रखोगे तो two second boosting, two thousand five hundred for two point five second boosting, और ज़ीरो रखोगे तो पूरा डिसेबल बूस्टिंग हो जाएगा। सो, यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो है बूस्टिंग सेट कर सकते हो ड्यूरेशन के हिसाब से। तो मैंने रखा है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मतलब टू पॉइंट फाइव सेकेंड बूस्टिंग मैंने यहाँ पे रखा है। आपको जैसे रखना है, जैसा गेम में आप कंफर्टेबल हो वैसे आप रख सकते हो। तो ये चीज़ था पूरा, ठीक है। सेटअप हो गया, टच बूस्टिंग बता दिया। अब इसके बाद आप गेम प्ले कर सकते हो, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आपको, टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन याद रखें थोड़ा सा आप पंखे वंखे में खेलेंगे तो बेटर रहेगा, अगर ज़्यादा धूप में वगैरह खेलोगे तो यहाँ पर आपका डिवाइस जो है काफ़ी हीट होने वाला है, तो इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है। तो डिपेंड करता है सारी चीज़ें, क्योंकि हम यहाँ पे बूस्ट कर रहे हैं तो मे बी हो सकता है कि यहाँ पर बहुत डिवाइस हीट हो जाए अगर आप इसको एकदम ही ज़्यादा हीटिंग वाले कंडीशन में खेलोगे तो, ठीक है ना। अगर नॉर्मल अच्छे कंडीशन में खेलते हो, थोड़ा ठंडा वंडा है घर के अंदर है तो बढ़िया चलाओ भाई, मस्त मस्त खेलो, गेम प्ले बढ़िया चलेगा। चलो अब इसके थोड़े आउटपुट परफॉर्मेंस और बैटरी बैकअप भी बता देता हूँ क्या मेरे को देखने को मिली है, क्योंकि सारी चीज़ें मैंने टेस्ट की है उसके बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। चलो सबसे पहले मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस के बारे में। जस्ट अ सेकेंड। तो ये मैंने ओपन कर लिया हूँ बेंचमार्क। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो गीक बेंच 5 स्कोर आपको मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो नीचे जो स्कोर आपको शो हो रहे हैं दोनों भी, ये अलग-अलग, तीनों भी अलग-अलग कर्नल्स के स्कोर है। तो पहला कर्नल जो है स्टॉक कर्नल है, जो कि हमारा प्रोजेक्ट इलेक्सर सा, उसके साथ आया था। तो ये थंडरबोल्ट कर्नल I guess, हाँ। तो 246 सिंगल कोर मल्टी कोर 1157। उसके बाद मैंने यहाँ पे मियाओ कर्नल फ्लैश किया। मियाओ कर्नल का आउटपुट है 240 सिंगल कोर मल्टी कोर 1128। उसके बाद आता है हमारा मेन स्टार्टन कर्नल। तो स्टार्टन कर्नल जो है यहाँ पे 248 single core multi core 851। Multi core कम लग रहा होगा यहाँ पे देखने के लिए, लेकिन यहाँ पर आपको जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर रहेगा। गेम प्ले करोगे तो आपको खुद पता चलेगा कि क्या है डिफरेंस, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आप कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको कर लेनी है, कुछ इस तरह आपको जो आउटपुट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। बात करूं अगर बैटरी बैकअप के बारे में, तो यहाँ पर जो बैटरी बैकअप से पहले ये सीपीयू थ्रॉटलिंग देख लो। जो सीपीयू थ्रॉटलिंग है वो डिटेक्ट ही नहीं हुआ है स्टार्टन कर्नल में, जैसे कि आप देख पा रहे हो, नो सीपीयू थ्रॉटलिंग डिटेक्टेड। तो ये एक चीज़ है सीपीयू थ्रॉटलिंग की। देन अगर मैं बात करूँ बैटरी बैकअप की, तो यहाँ पर एक्टिव ड्रेन देखो और बैटरी ड्रेन कितनी हुई वो भी देख लो। सो बैटरी ड्रेन जो है वन आवर एट मिनट्स का नाइन परसेंट है। सो मैं वो नहीं दिखाऊंगा आपको, जो है एक्चुअल एक्टिव ड्रेन है वो उस पर गौर करोगे तो 7.90 पर आवर, मतलब 8% पकड़ के चलोगे तो भी आपको 12 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा। लेकिन कंडीशन क्या थी वो भी समझ लो। कंडीशन ऐसी है, फ़ोन 50% ब्राइटनेस पे था पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे वाईफाई से कनेक्टेड था और मैंने यहाँ पर यूट्यूब पे वीडियोस प्ले किए एक घंटे तक के। सो वहाँ पर मेरे को 9% बैटरी ड्रेन देखने को मिला। तो ये नो नो नहीं सॉरी कितना आठ परसेंट आठ परसेंट बैटरी ड्रेन देखने को मिला, आठ परसेंट बैटरी ड्रेन देखने को मिला। सो यहाँ पर ये आपको जो है आउटपुट मिलेगा। बैटरी बैकअप परफॉर्मेंस हर एंगल से अच्छा है। ट्राई कर सकते हो इस कर्नल को, पसंद आएगा तो आप यूज़ कर सकते हो इस कर्नल को, क्योंकि इसके साथ एक बेनिफिट है, आपको KernelSU मिल रहा है। तो यहाँ पे आपके जो है रूट डिटेक्शन वाली प्रॉब्लम्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगी यहाँ से, ठीक है। और ये मैजिस्क वाला फंडा आपको समझ गया होगा, मैजिस्क इंस्टॉल करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप KernelSU इंस्टॉल करोगे, वो एल के एम डी जो एल एम के डी कर मॉड्यूल है उसको भी फ्लैश कर दोगे इसके थ्रू, और कर्नल और Franco kernel manager A P K को आप सुपर यूज़र की परमिशन दे दोगे, दैट्स इट, ख़त्म। आपको यहाँ पर रूट करने की ज़रूरत नहीं है अलग से, क्योंकि कर्नल के साथ ही आपको रूट मिल रहा है, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। मैजिस्क फ्लैश करने की ज़रूरत नहीं है, सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है। अब मेरे केस में मैजिस्क मैंने इसलिए फ्लैश कर रखा है क्योंकि मैं डिक्रिप्टेड यूज़र हूँ, तो जब तक मैं डिक्रिप्टेड यूज़र हूँ तो ये डी एफ ई मेरे को साथ में, डी एफ ई में वो जो बाय डिफ़ॉल्ट डी एफ ई है नियो वाली, तो उसके अंदर मैजिस्क मिलता है, तो मुझे उसको एडजस्ट करना पड़ रहा है। अदरवाइज़ मैं अगर इनक्रिप्टेड यूज़र होता तो यहाँ पे डायरेक्टली सिर्फ KernelSU यूज़ करता। तो ये चीज़ें आपको बतानी थी, ये था पूरा installation process, download process, setup process. Video अगर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट बात, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Realme 5 सीरीज़ के आपको कस्टम रोम्स, कर्नल्स, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएंगे वो मैं आपको प्रोवाइड करते रहूँगा, ठीक है। प्लीज़ एक लाइक करो, मोटिवेट करो यार, प्लीज़ तुम लोग मोटिवेट करोगे तो मैं और स्टफ लाऊंगा Realme 5 सीरीज़ के ऊपर, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। लव you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।